अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो अब वेदर काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। तो बच्चों के अब थोड़े से कपड़े लेने थे विंटर के। तो आज हमारा इरादा था कि हम क्रीम ब्लॉक मार्केट को जाके विज़िट करें ना, क्योंकि हम उधर कभी काफ़ी सुना है उस मार्केट के बारे में, लेकिन हम काफ़ी अर्सा पहले गए थे। बच्चे बहुत ही छोटे थे तब तो आज फिर हमने कहा कि चले हम उसी मार्केट में चलते हैं और उसको explore करते हैं। और वहाँ पे ब्रांड्स की भी काफ़ी सारी शॉप्स हैं, ये ब्रेकआउट, आउटफिटर्स वगैरह। और असल में मेरे बेटे ने अपनी शॉपिंग ज़्यादा करनी थी, क्योंकि उसके माशाल्लाह हाइट भी बढ़ी हुई है और उसके कपड़े ना काफ़ी मतलब साइज़ साइज़ छोटे हो गए हैं। तो वो उसने ही कहा था कि मामा क्रीम ब्लॉक चलते हैं आज ना। तो सैटरडे को फिर हम गए क्रीम ब्लॉक मार्केट के लिए। तो शाम के टाइम ही हम गए थे, मगरिब के बाद। तो बड़ा वैसे अच्छा रहा वहाँ पे ना बहुत रश था उस मार्केट में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग वहाँ से शॉपिंग करते हैं और वहाँ से बड़ी reasonable प्राइस में ना चीज़ें मिल जाती हैं और बड़ी अच्छी क्वालिटी की, यानी कि आप हॉपस्कॉच और इस तरह की ना मिनी माइनर्स और बच्चों की बड़ी अच्छी वैरायटी वहाँ पे मुझे लगी। और बड़ी ही reasonable प्राइस मतलब अफोर्डेबल के इजीली बंदा ले सकता है। वैसे आम शर्ट्स तो किसी ब्रांड से लें तो पच्चीस सौ, तीन हज़ार से कम नहीं आती। तो अगर वहाँ से लें तो वही चीज़ होती है, बिल्कुल सेम टू सेम वही चीज़ ये और बड़ी reasonable प्राइस में मिल जाती है। मुझे तो बड़ा इकनॉमिकल लगा। और ये देखें, कोई जगह नहीं हमें मिल रही थी गाड़ी पार्क करने के लिए, इतना को रश था यहाँ पे बहुत ज़्यादा। ब्रांड्स भी काफ़ी सारे हैं, ब्रांड्स की फैक्ट्री आउटलेट वगैरह काफ़ी ज़्यादा है, हर ब्रांड की है तकरीबन यहाँ पे ना। तो यहाँ पे बड़ों के, बच्चों के, लेडीज़ के, हर हर किस्म की वैरायटी इनके पास है। फिरने का टाइम बहुत लगता है, टाइम काफ़ी चाहिए यहाँ पे ना विज़िट करने के लिए। तो बस जितना को हमसे हो सका हमने इसको explore किया और चीज़ें ऐसे फाइंड कर कर के तो फिर हमने अपनी चूज़ की जो भी हमें चीज़ें चाहिए थी। तो असल में हम हुडीज़ वगैरह बच्चों की देख रहे थे और मेरी छोटी बेटी के लिए मैंने कोई वो लेने थे ट्रैक सूट वगैरह और कोई जम इस तरह से कोई स्वेट शर्ट्स वगैरह लेनी थी। तो सबसे पहले तो एंट्री की ना तो ये हमें लड्डू वाला नज़र आ गया। <laughs> तो फिर हमने ये पहले इंजॉय किए तो गरम गरम खाए। तो फिर इसके बाद हमने कहा हम अपनी शॉपिंग स्टार्ट करते हैं। तो चलें जी। अब यहाँ पे ना ऐसे ही स्ट्रीट फ़ूड आपको पता है जब शॉपिंग करने चले जाओ तो चने, इस तरह के आलू चने वगैरह, इस तरह की लड्डू और पॉपकॉर्न्स और बच्चे ना फिर इस तरह की चीज़ों को काफ़ी इंजॉय करते हैं। तो यहाँ पे ब्रांड्स भी काफ़ी अच्छे अच्छे थे, हम आउटफिटर्स पे भी बड़ी अच्छी सेल लगी हुई थी, ब्रेकआउट पे भी। और इसके अलावा एक ब्रांड और था एसेंशिया, शायद एसेंशिया के नाम से ही था। वहाँ से भी मेरे बेटे ने दो तीन वहाँ से अपर अपर अपने लिए थे, तो बड़े अच्छे मिल गए थे और बड़े ही वहाँ पे ऑफ़र लगी हुई थी बड़ी अच्छी ना। तो मैं तो फिर फिर के हम लोग थक गए थे। तो बच्चों की मुझे सबसे अच्छी ना मुझे छोटी बच्चियों के लिए, यानी कि इस तरह आठ, नौ, दस साल की बच्चियों के ना बड़े अच्छे और बड़ी अच्छी वैरायटी थी इनके पास ना, और स्टफ़ बड़ा अच्छा था। तो ये मेरा ख़्याल हम हम एसेंशिया में ही थे और मेरा बेटा ट्राई कर रहा था वहाँ पे जो भी उसने लेना था। तो फिर सारी शॉपिंग हमारी डन हो गई, हमने जो भी चीज़ें लेनी थी। और यहाँ से फिर मेरे देवर की भी बेटी है और वो मेरी ना छोटी बेटी की एज फेलो है। तो जो भी मैं अपनी ज़ारा के लिए ले रही थी ना तो फिर वो ज़ारा कहती, मम्मा अनाया के लिए भी ले लो। सेम टू सेम उसके लिए भी फिर उसी तरह की शर्ट्स ली और ट्रैक सूट लिया और ऐसे ना दो तीन चीज़ें उनके लिए भी ली। तो फिर मेरे हस्बैंड ने थोड़े दिन पहले देखा हुआ था कि क्रीम ब्लॉक मार्केट के पास ही ना इसमें है, Waris Nihari है। क्योंकि हमें तो यही पता था कि अनारकली में इनकी ब्रांच है तो इधर तो हम कभी भी हमने विज़िट नहीं किया। तो फिर मेरे हस्बैंड ने देखा हुआ था तो फिर हमने ऐसे बस फाइंड करके तो फिर हम Waris Nihari पहुंच गए। तो ये हमें भी, मुझे मुझे और मेरे हस्बैंड को भी पसंद है और बच्चे भी शौक़ से खाते हैं, बच्चों को भी पसंद ही है, अच्छी लगती है, तो खा लेते हैं इजीली ना। तो फिर हम, पहले तो हम बाहर बैठे थे, तो इधर बड़ी ही लाइट कम थी, तो फिर हमने कहा चलो अंदर कोई जगह फाइंड करते हैं। तो फिर हमने अंदर जाके हम बैठे और फिर हमने ऑर्डर की निहारी, क्योंकि हमने हाफ़ हाफ़ प्लेट ही मंगवाई थी कि बच्चों ने पता नहीं उनको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो और मंगवा लेंगे, क्योंकि इसका इतना लंबा चौड़ा ऑर्डर नहीं होता, ऑर्डर करें तो फ़ौरन ही आ जाती है। तो लेकिन ये अच्छी थी। आज हमारा डिफरेंस आता क्योंकि हमेशा बच्चे कोई पिज़्ज़ा या कोई बर्गर्स या बारबेक्यू वगैरह खाते हैं, तो आज फिर ये डिफरेंट था और बिल्कुल ही ना क्रीम ब्लॉक मार्केट के पास ही है। और इसके बाद ना आगे एक चाइनीज़, जब हम खा के निकले ना यहाँ से निहारी, तो एक चाइनीज़ फूड की ऐसी शॉप सी थी, तो हमने मोमोज़ ना कभी भी ट्राई नहीं किए थे।
बच्चों को बड़ा शौक़ था कि ये ट्राई करें, ये मोमोज़ कैसे होते हैं। तो <laughs> मेरे हस्बैंड ने कहा कि पहले चार ही बस आप बना के दें तो हम ट्राई कर लें, अगर बगर बच्चों को अच्छे लगे तो फिर हम लेंगे। तो उनको बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे तो वो बच्चे मेरे कहते कि मम्मा ये तो कच्चे कच्चे हैं तो इतने उनको अच्छे नहीं लगे। तो फिर मेरे हस्बैंड ने और मैंने ही खाए थे तो हमने कहा वेस्ट तो नहीं ना करने। तो बस फिर हम वापस आ रहे हैं। ये फ्लावर की मार्केट है उधर उसी रास्ते में, बहुत बड़ी, काफ़ी बड़ी है। आ, मतलब ये काफ़ी ना है भी फेमस है। यहाँ पे फूलों की बहुत ज़्यादा वैरायटी थी। अक्सर हम यहाँ से गुज़रते हैं तो बस आज ना और अठारह नवंबर को ना मेरी नानों का ना बरसी होती है। तो माशाल्लाह से उनके मेरे मामू ने ना वीडियो बना के सेंड की है। और अपनी फैक्ट्री में ना उन्होंने माशाल्लाह कुरान खानी करवाई थी, बच्चे सपारा पढ़ रहे हैं। और इसके बाद फिर इनको खाना खिलाया था, जितने भी वहाँ पे लेबर्स वगैरह काम करते हैं लोग और अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए और हमारी नानों को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए और उनकी दर्जात बुलंद करे, आमीन सुम्मा आमीन। और माशाल्लाह ये उनके लिए ना सब देखे खाना वगैरह खिला रहे हैं और कुरान खानी करवाई है। और ये मामू ने मुझे वीडियो बना के भेजी है कि ये भी ऐड करना आप अंदर ना व्लॉग में लेना, क्योंकि ये वही दिन था। तो हम लोग भी पढ़ते हैं माशाल्लाह पूरा साल में मैं हम लोग पढ़ते हैं, हर नमाज़ में नानों के लिए दुआ करते हैं, बड़ी अच्छी थी वो, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। और बड़ा ही ख़याल करने वाली थी वो, हर किसी का ख़याल करती थी, यानी कि उनको बड़ी फ़िक्र रहती थी हर किसी की ना। बस ये अब ये सब लोग पढ़ाई वगैरह इन्होंने की और अब ये खाना खा रहे हैं। अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए इन सब का पढ़ना, जितने भी बच्चे आए हुए थे मदरसे वगैरह से आए होंगे, अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए इनका पढ़ना, आमीन सुम्मा आमीन। ये मामू की ना फैक्ट्री है जहाँ पे हमने पहले भी एक दफ़ा विज़िट किया था, राइस फैक्ट्री है इनकी। तो यहीं पे ना फिर ये कर लेते होते हैं, कोई भी ऐसे कोई मौका हो ना तो फिर ये यहीं पे खाना बनवा के तो फिर इन्हीं में डिस्ट्रीब्यूट कर देते होते हैं, इनको ही खिला देते हैं। तो चले जी अब अगले दिन की ये वीडियो है। फिर हम शॉपिंग करके आ गए थे तो फिर ज़ाहिर है इतना लेट हो गया था, उसके बाद तो कुछ कुछ कर नहीं सकते थे। तो फिर अगले दिन मैंने बच्चों के लिए खाना बनाना था, चाइनीज़ राइस और मंचूरियन, तो अब मैं उसकी तैयारी कर रही हूँ। और क्योंकि वीकेंड पे ना मैंने सैटरडे को ये बनाना था, तो फिर हम बाहर चले गए, हमारा बाहर का इरादा बन गया, तो फिर हमने खाना भी बाहर से खा लिया। तो फिर मैंने कहा कोई नहीं संडे को बना लेंगे। तो अब ये इसकी रेसिपी पहले भी मैंने दी हुई है, मेरे चैनल पे है। और इसमें मैं सिंपल अब एक अंडा डाल के, बोनलेस चिकन है क्यूब्स की शेप में कटा हुआ, तो इसमें हाफ़ कप मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है।
और इसमें थोड़ा सी, थोड़ी सी काली मिर्च और नमक और सिरका और सोया सॉस डाल के इसको मिक्स करके ना तो इसको मैरिनेट कर दूँगी। मैरिनेट करके रख दूँगी। तो चाहे तो आधे घंटे, एक घंटे के लिए भी रख दें और चाहे तो आप फ़ौरन ही फ्राई कर लें। अगर आपको जल्दी है तो फ़ौरन फ्राई करके तो काम शुरू करें अपना। तो इसमें मैंने काली मिर्चें और नमक डाल रही हूँ और सिंपल से इंग्रेडिएंट है, ज़्यादा कोई ख़ास नहीं है इसमें जाएंगी चीज़ें। काली मिर्च, नमक, सिरका, सोया सॉस और एक अंडा और हाफ़ कप इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर डाला था। अब इन सब चीज़ों को ना मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे तरीके से और मेरे बच्चों का ना ये फेवरेट फ़ूड है। हम सबको बहुत ही पसंद है, मेरे हस्बैंड को भी पसंद है, मुझे भी पसंद है और बच्चों को भी शुक्र है वो खा लेते हैं। और घर में बनाए ना तो क्वांटिटी भी काफ़ी अच्छी बन जाती है और इतना अफोर्डेबल मतलब इकनॉमिकल भी पड़ता है कि बाहर से आप ना लें तो इतनी क्वांटिटी भी नहीं होती और इसकी प्राइस भी काफ़ी होती है, यानी कि काफ़ी ना एक्सपेंसिव लगता है और घर में बनाए तो बड़ा ही इकनॉमिकल पड़ता है और क्वांटिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी बन जाती है। और बच्चे ना शौक़ से खाते हैं और अपनी मर्ज़ी से खाते रहते हैं, क्योंकि मैं क्वांटिटी में ना मैं ज़्यादा ही बनाती हूँ, राइस भी ज़्यादा बनाती हूँ और मंचूरियन भी ज़्यादा बनाती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों को ना थोड़ी थोड़ी देर बाद भूख लगती रहती है और जब कोई इस तरह की चीज़ बनती है ना तो फिर वो बड़ी शौक़ से खाते हैं। तो एक घंटे बाद, दो बाद फिर मामा थोड़ा सा टेस्ट कर लें, मामा खा लें। तो वीकेंड्स पे तो वैसे भी होता है कि बच्चे कुछ ना कुछ ना खाते रहते हैं, तो बस इन्हें भूख लगती रहती है थोड़ी थोड़ी देर बाद। तो ये हमारे घर में अक्सर ऐसे भी होता है कि लेट नाइट भी हो जाए ना तो बच्चे फिर आके कहते हैं मामा कुछ खाएं अब, तो सर्दियाँ भी आ गई हैं कुछ और वैसे भी दिल चाहता है कभी कुछ खाएं कभी कुछ खाएं, तो चले चलती रहती है पार्टियाँ। तो सर्दियों में तो वैसे भी खाना खाने को ना ऐसी चीज़ें ड्राई फ्रूट्स वगैरह, मूंगफली और इस तरह की गरम गरम ना हमारे बनाते भी हैं इधर, तो फिर वो बच्चे ले भी आते हैं तो शौक़ से खाते हैं। मैं चिकन को फ्राई कर रही हूँ, अपना सारा चिकन मैंने इस तरह दो बैच में करके फ्राई कर लिया था। और अब मैंने थोड़े से चंद जवे इसमें लहसुन के ना चॉप किए, हल्का सा लाइट ब्राउन किया ऑयल में। और अब इसमें तकरीबन मैं एक कप के बराबर या एक कप से थोड़ा सा कम ही समझें, इसमें मैं केचप ऐड कर रही हूँ। एक कप के बराबर ही तकरीबन ये केचप है। और इसमें अब मैं स्पाइसेस सारे डालूँगी। इसमें भी नमक, काली मिर्च और सिरका थोड़ा सा, और एग्जैक्ट मैं आपको नहीं बता रही इसकी मेजरमेंट्स के कितनी कितनी चीज़ें, मैं बस अपने अंदाज़े से डाल रही हूँ। और इसमें मैं चिली सॉस भी डालूँगी, सोया सॉस भी डालूँगी और रेड चिली पाउडर मैंने इसमें नहीं ऐड किया था। तो और बस ये सारी इसमें सॉसेज ऐड करके तो जो मैंने सबसे पहले मैंने दिखाई थी, मैंने आपको बताया नहीं, यखनी मैंने बनाई थी बोन्स की ना और थोड़ा सा चिकन लेके तो उसकी मैंने यखनी बनाई थी। तो अब वो जो यखनी है ना, अब वो इसमें मैं ऐड कर दूँगी। अब सारे जितने भी सॉसेस डलनी है डाल दी हैं मैंने और अब इसमें मैं वो यखनी ऐड कर दूँगी और इसको मैं पकाऊँगी। जब तक बॉयल नहीं आ जाता ना तो तब तक मैं इसको पकाऊँगी, अच्छे तरीके से पक जाए ये। तो फिर अब इस, फिर इसमें हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। चिली सॉस से ही थोड़ी सी स्पाइसी सी हो जाएगी और इसमें शुगर भी जाएगी। इसमें रेड चिली पाउडर या चिली फ्लेक्स मैंने नहीं डाले थे क्योंकि फिर ये स्पाइसी नहीं अच्छा लगता। चाइनीज़ फ़ूड में ना बस काली मिर्चें ज़्यादा यूज़ होती हैं तो इतना वो स्पाइसी अच्छा भी नहीं लगता। और चाइनीज़ खानों में ज़्यादा ब्लैक पेपर ही यूज़ होती है। अब मैं इसमें यखनी डाल रही हूँ जो मैंने बनाई हुई थी पहले से। सबसे पहले मैंने यखनी बनाई थी। अब मैं इसमें सारी यखनी ऐड कर दूँगी और इसमें चाहें तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दें क्योंकि कॉर्नफ्लोर से इसकी ना पेस्ट काफ़ी थिक सी हो जाएगी तो इसकी ग्रेवी जो है ना वो थिक हो जाएगी। तो आप, अगर आपको यखनी कम लग रही है ना तो आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो अक्सर लोग जो है ना वो यखनी बनाते भी नहीं हैं, पानी में ही करते हैं। और ये अब मैंने शुगर डाली है तकरीबन पाँच छः चम्मच ना टेबल स्पून इसमें चीनी डाल जाएगी और ये मीठा मीठा सा होता है तो ये अच्छा लगता है चाइनीज़ राइस के साथ ना, हमें तो पसंद है बहुत। तो अब मैं इसको पका रही हूँ। तो और इसका ना मुझे कलर थोड़ा लाइट लग रहा था, मेरे पास रेड फूड कलर था तो मैंने इसको कलर अच्छा सा देने के लिए ना इसमें थोड़ा सा मैंने ना कलर भी ऐड किया था। अब मैं इसमें कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ इसको थिक करने के लिए, इसकी ग्रेवी जो है ना वो थिक करने के लिए। अब ये पक जाएगा अच्छी तरह, इसको मैं पकाऊंगी अच्छी तरह। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद भी मैं इसको ग्रेवी को ना पकाऊंगी अच्छे तरीके से, ताकि इसमें कच्चापन ना कोई फील हो और जो कॉर्नफ्लोर भी है ना वो भी अच्छी तरह से पक जाए। तो बस इसके बाद इसके स्पाइसेस भी मैं साथ साथ चेक कर लूँगी कि अगर नमक या मिर्चें थोड़ी सी कम लग रही हैं तो फिर मैंने ना वो ऐड भी की थी और चिली सॉस भी मैंने थोड़ी सी डाली थी। अब मैं इसमें सारा जो मैंने फ्राई किया हुआ चिकन था ना वो सारा मैंने इसमें ऐड कर दिया। तो मैं ना इसके हमेशा थोड़े थोड़े पीसेस ना बड़े बड़े रखती हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं। आम तौर पे रेस्टोरेंट्स में ना इतने वो छोटे छोटे करते हैं क्यूब्स ना, इसके चिकन के छोटे होते हैं, लेकिन जब हम घर बनाते हैं ना तो हमें बड़े बड़े अच्छे लगते हैं, मुझे अच्छे लगते हैं। बच्चे तो कहते हैं मम्मा आपने ज़्यादा ही बड़े कर दिए हैं, तो लेकिन मुझे अच्छे लगते हैं इसके ना ज़रा पीसेस ना बड़े बड़े मैं रखती हूँ चिकन के, क्योंकि कोटिंग भी ऊपर होती है आपका अंडा और वो जो कॉर्नफ्लोर लगता है तो उससे फिर थोड़ा सा साइज़ और बड़ा हो जाता है। अब मैं चावल बॉयल करने के लिए ना पानी रख रही हूँ।
उसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है पानी में और इसके अलावा थोड़ा सा ऑयल ऐड करूँगी। और मैंने ना थोड़े से मटर भी इसमें ऐड किए थे तो वो मैंने बॉयल इस पानी के अंदर ही ना मैंने मटर भी डाल दिए थे ताकि वो ना गल जाएँगे अच्छी तरीके से क्योंकि बाद में जो सब्जियों को तो हम इतना ज़्यादा नहीं पकाते ना तो ये चावल भी मैंने डिप किए हुए हैं, तकरीबन वन के जी के बराबर ये चावल थे। तो बाद में हम सब्जियों को इतना ज़्यादा नहीं पकाते तो फिर जो मटर है ना वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं गलने में। तो मैंने चावलों को बॉयल किया था ना, इसके अंदर ही मटर ऐड कर दिए थे ताकि मटर गल जाएँ, चावलों के साथ ही गल जाएँ, जितना टाइम चावल लेंगे। और वेजिटेबल्स तो आपको पता है जो मैंने अपना वीकली मेन्यू सारा प्रिपेयर किया था, उसमें वेजिटेबल्स मैंने कट कर ली थी सारी। आज मुझे बड़ी आसानी हो गई थी, मेरा चिकन भी कट था, पहले से कटिंग की हुई थी और जो मुझे चाहिए थी। और बस ये जो थोड़ा सा चिकन बोन्स के साथ था उसको श्रेड किया था मैंने बॉईल करके। और ये मेरे चावल भी हो गए हैं जितने मुझे चाहिए थे। हाँ इन, इनको प्रॉपर नहीं पूरा तरीके से गलाना, एक कनी रख के बस इस तरह करना है। तो इसको बाद में भी मैं दम लगाऊंगी थोड़ा सा ना। और ये तीन अंडे मैंने लिए थे, इनको मैं फ्राई कर लूँगी, यानी कि इसको ना ऐसे स्क्रैम्बल्ड एग बना जैसे बना लेते हैं ना चाइनीज़ चाइनीज़ चावलों के लिए। तो इस तरह से अंडों को मैं पका लूँगी। अंडे भी अच्छे लगते हैं इसमें, असल में ये एग फ्राइड राइस ही होते हैं। तो फिर हम अपनी मर्ज़ी से इसमें वेजिटेबल्स भी ऐड कर लेते हैं, चिकन भी ऐड कर लेते हैं, क्योंकि हम बिल्कुल ही देसी तरीके से थोड़ा चाइनीज़ बनाते हैं। ये बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी नहीं होती चाइनीज़ फूड की, इसमें हम अपनी वेरिएशंस कर सकते हैं, अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च मसाले अपने ऊपर नीचे कर सकते हैं, तो जितना भी हम खाते हैं। क्योंकि कुछ लोग चाइनीज़ कुछ बहुत ही फीका खाते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा ना काली मिर्च को ज़रा तेज़ रखते हैं क्योंकि फिर ज़रा अच्छा लगता है। अब मैं इन्हीं इसी पैन में ना अब मैं सारी वेजिटेबल्स को कर लूँगी। एग्स को करने के बाद तो इसमें मैं अब वेजिटेबल्स और चिकन सबसे पहले उसमें, उसके बाद वेजिटेबल्स को फ्राई करूँगी। और बहुत सारे तरीक़ों से चाइनीज़ राइस बनते हैं। कई कई लोग तो ना ऐसे हल्का सा पहले प्याज का भी तड़का लगा के तो फिर जिस तरह तड़के वाले चावल बनाते हैं उस तरह भी कर लेते हैं, वेजिटेबल्स को भून के और पानी डाल के और इस तरह ना चावल डाल देते हैं। तो लेकिन अब फिर हम ऐसे नहीं करते हम लोग, तो मैं जैसे ना सिंपल ऐसे लेयर लगा के भी पहले कर लेती होती थी जैसे बिरयानी के स्टाइल में, तो ये भी तरीका ठीक है। और इसके अलावा जो चावलों को ये वेजिटेबल्स को अलग मसाला सारा इसका बना के और चावलों को अलग बॉयल करके फिर दोनों को मिक्स कर दिया और बस पाँच दस मिनट दम दे दो, ऊपर थोड़ा सा फूड कलर डाल के और ऊपर अंडे और सब्ज़ प्याज वगैरह ऐसे डाल के ना, और थोड़ी सी सोया सॉस भी मैं दम पे डालती हूँ, दम दे देते वक्त ना उसमें डालती हूँ। तो मैंने थोड़ा सा लहसुन लिया, चार पाँच जवे लहसुन के लिए, उसको फ्राई किया, बस लाइट ब्राउन सा करना है। उसमें ये चिकन जो बॉयल करके श्रेड करके मैंने रखा हुआ था, इसको थोड़ा सा फ्राई करूँगी। और इसको बस थोड़ा थोड़ा करना है क्योंकि ये पहले से बॉयल्ड है तो इसमें अब वेजिटेबल्स सारी मैं ऐड करूँगी। और इस तरह से बड़ी सहूलत हो जाती है। पहले से सब्ज़ियाँ काट के रखी हो ना तो बड़ा ही आपको सुकून हो जाता है। इतना टाइम सेविंग है ये कि बड़ा ही आसानी हो जाती है। तो ये इस चीज़ का ना मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ है। जो भी चीज़ें मैंने और उसके अपने मेन्यू के अकॉर्डिंग अगर मैं चलूँ ना तो मतलब बड़ा ही फ़ायदा हो जाएगा क्योंकि उस हिसाब से मैंने सारी सब्ज़ियाँ कट करके रखी हुई हैं। सब्जियों के कलर भी आजकल गाजरें वगैरह इतनी फ्रेश आई हुई हैं, रेड रेड सी अच्छी लगती हैं। आम तौर पे चाइनीज़ वगैरह बनाए ना तो वो ऑरेंज गाजरें मिलती हैं, तो वो उनका कलर ठीक लगता है, लेकिन ये जो रेड गाजरें हैं ना, इनका कलर ज़्यादा अच्छा लगता है और ये टेस्ट में भी ज़्यादा अच्छी लगती हैं, उनका तो कोई टेस्ट ही नहीं होता। तो कैबेज भी मैंने थोड़ी सी डाली थी इसमें, क्योंकि ज़्यादा नहीं मेरे बच्चों को पसंद। और इसमें अब मैं स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ, चिली सॉस डाली थी, सोया सॉस और काली मिर्चें और नमक, और सिरका मैंने I think नहीं डाला था। तो बस यही चीज़ें इसमें जाएंगी। और बाद में जब मैंने चावलों को मिक्स किया था ना, तो फिर भी मैंने सारी स्पाइसेस वगैरह चख लिए थे कि जो भी चीज़ मुझे कम लग रही थी तो फिर मैंने थोड़ी थोड़ी और ऐड कर दी थी। पहले ना ये बनाने बड़े मुझे मुश्किल लगते थे चाइनीज़ राइस और मंचूरियन, तो अब मैं काफ़ी दफ़ा बना चुकी हूँ ना, तो मुझे बड़ा इजी लगता है, अब मैं इजीली बना सकती हूँ। तो बस बच्चों की ना आगे आपको जो भी मैंने शॉपिंग की है वो भी मैं दिखाऊंगी, क्योंकि मैंने कहा खाने वगैरह से डन हो जाऊँ ना एक दफ़ा, तो फिर मैं बैठ के सुकून से ना आपको अपनी शॉपिंग दिखाऊंगी सारी जो भी मैंने बच्चों की की है। अभी थोड़ी बहुत ही चीज़ें ली हैं, ज़्यादा नहीं ली। अभी थोड़ी ज़्यादा ठंड आएगी ना तो फिर ज़्यादा और लेंगे आगे, और अच्छी वैरायटी भी आ जाएगी, क्योंकि अभी तो थोड़ा सा ना ऐसा मौसम है कि स्वेट शर्ट्स वगैरह ही बच्चे पहन लेते हैं। तो अब चावलों को हमेशा ना मैं खुले बर्तन में करती हूँ मिक्स ना, और पकाती भी खुले बर्तन में हूँ, क्योंकि इससे फिर मिक्सिंग अच्छी होती है। तो फिर मैंने ये एक बड़ा पतीला ले लिया था, तो इसमें चावल जो मैंने बॉयल किए थे, नीचे थोड़ा सा ऑयल को गर्म करके ना, तो उसमें मैंने चावल अपने ऐड कर दिए थे। तो चावलों की क्वालिटी ना बहुत अच्छी होनी चाहिए बिरयानी और चाइनीज़ राइस और पुलाव बनाने के लिए ना। तो जब क्वालिटी अच्छी होगी ना तो फिर ही अच्छे बनेंगे। तो इसके ऊपर जो जितनी भी वेजिटेबल्स का सारा मसाला बनाया हुआ था वो मैंने ऐड कर दिया है। इन वेजिटेबल्स को ना मैंने थोड़ा सा ना पाँच दस मिनट के लिए मैंने इनको स्टीम दी थी, ताकि ये ना थोड़ा थोड़ी सी ना सॉफ्ट हो जाएं, क्योंकि कुछ लोगों को ऐसे बिल्कुल खड़ी खड़ी नहीं अच्छी लगती सब्ज़ियाँ ना मतलब थोड़ी क्रंची नहीं अच्छी लगती, थोड़ी सॉफ्ट हों। तो मैंने कहा कि चलो फिर मैं ना इसको पाँच दस मिनट दम लगा देती हूँ। तो अब मैंने इन वेजिटेबल्स को सारों को चावलों के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। और मिक्स करने के बाद सबसे ऊपर दम दम लगाते वक्त ना मैं ऊपर वो जो मैंने एग्स बनाए थे वो डाल दूँगी और सोया सॉस डाल दूँगी और मुझे थोड़ी सी काली मिर्च ना मैंने ऐड की थी, मुझे मिर्चें कम लग रही थी, इतना स्पाइसी नहीं लग रहा था। तो फिर चावल ये इतने होते तो नहीं है, स्पाइसी होते तो नहीं है, लेकिन चलें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ना तो कर लेते हैं। फिर मैंने थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड किया था, ये भी मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि ऐड करो, तो क्योंकि अक्सर मैं बाज़ार से लाए ना तो वो थोड़ा सा उन्होंने डाला होता है इसमें ज़र्दा कलर ना, तो अच्छा लगता है उसके चावलों कहते हैं वाइट वाइट लग रहे हैं तो थोड़ा सा ऐड करो। फिर मैंने थोड़ा सा डाल लिया था और सब्ज़ प्याज थोड़ा सा इसमें ऐड किया और सोया सॉस थोड़ी सी डालूँगी, तो बस अब इसको मैं दम लगा दूँगी। तो बस हमारा यमी सा खाना आज का रेडी है। पाँच दस मिनट के लिए दम लगाना है, ज़्यादा नहीं इसको दम लगाना। बस आज का हमारा खाना रेडी है और इसको मैंने डिश आउट कर लिया था अच्छे तरीके से। इस पर मैंने थोड़े से वाइट तिल भी ऐसे स्प्रिंकल किए थे और थोड़ा सा सब्ज़ प्याज वो कर दिया था, ज़रा इसकी गार्निशिंग कर दी थी। तो बस अब हम सब खाना खाएंगे। और इसके बाद मैंने चाय पी थी क्योंकि काफ़ी टाइम लग गया था। फिर मैंने सारे बर्तन शर्तन वॉश करके फिर हम मैं कमरे में आई थी, तो मैंने कहा चलो अब आपको ना शॉपिंग अपनी दिखाती हूँ जो भी हमने की है। तो ये एक पूरा ट्रैक सूट था, लेकिन इसका ट्राउज़र ना इतना अच्छा नहीं था, ये मैंने अपने बेटे के लिए लिया। इसका ट्राउज़र इतना अच्छा नहीं मुझे लग रहा था, तो बस इसने ऊपर वाला ना इसका वही लिया था, अपर ही लिया था। तो एक ये जीन्स ली थी जो घर आके उसने ट्राई की थी, तो उसको थोड़ी टाइट लग रही थी, तो लेकिन मुझे तो देखने में ठीक लग रही थी, मैंने कहा था ठीक है अब ओके है। तो एक ये हुडी ली थी ब्लैक कलर की, काफ़ी अच्छी थी ये। और एक ये ब्राउन कलर की हुडी थी, ये भी बहुत अच्छी थी, गर्म थी। और ये सारा ही ये कुछ आउटफिटर्स से, कुछ ब्रेकआउट से और कुछ ऐसे ना, एक था सेंशिया ब्रांड ना, वो बड़ा ही अच्छा था, reasonable प्राइसेस थी उनकी। तो एक वहाँ से ली थी, वहाँ से ये पर लिया था। और इसके बाद उसकी एक और जैकेट भी उसने ली थी, वो नहीं मुझे नज़र आ रही। तो एक ये मैंने अपनी बेटी के लिए ली थी। एक ये जीन्स थी, बड़ी ही अच्छी मिल गई थी मुझे, बड़ी reasonable प्राइस में। और एक ये ट्राउज़र लिया था ब्लैक कलर का, जो पहले देखा है।
और इसके अलावा ये एक ट्रैक सूट लिया था, ये भी मुझे बड़ा ही अच्छा लगा। और सर्दियों में ना मतलब ये वार्म है काफ़ी और बच्चों को ठंड भी नहीं लगती है, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें पहनानी भी नहीं पड़ती कि हाई नेक भी पहनो नीचे से और ऊपर भी ऊपर भी हुडी पहनो। तो ऐसे ना ये जो स्वेट शर्ट्स होती हैं ना, ये गर्म होती हैं काफ़ी और बस हल्की से आप नीचे से कोई शर्ट्स वगैरह पहना के, क्योंकि बच्चे सारे दिन कमरों में ही रहते हैं, अंदर ही रहते हैं बाहर तो नहीं इतना जाते। तो बस अब ये शर्ट्स की काफ़ी अच्छी वैरायटी मुझे वहाँ से मिल गई थी और मैं बड़ी, ये देखें हॉपस्कॉच की ये शर्ट है और इसके अलावा मैंने अपनी बेटी की और भी ली थी शर्ट्स ना तो बड़ी ही अच्छी थी, ये मैं आपको दिखा रही हूँ। आज की शॉपिंग हमारी बड़ी अच्छी हो गई और मैंने अपने भी दो सूट लिए थे और वो मैंने घर पहनने के लिए लिए थे और बड़े बड़े reasonable मुझे मिल गए। तो आपको हमारी अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो please do subscribe our channel और लाइक किया करें वीडियो को, बड़ी मेहनत से वीडियो बनती है और कमेंट्स अच्छे अच्छे किया करें और प्लीज़ शेयर भी किया करें अपने family मेम्बर्स वगैरह के साथ। और ये एक और ट्रैक सूट था जो मैं आपको दिखा रही हूँ और ये दो सूट मैंने अपने लिए लिए थे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।